नमस्कार आज मैं आपको बताने जा रहा हूं 20 x 40 के प्लाट के उपर आप अपना प्लान कैसे त्यार कर सकते हैं यह 800 स्क्वाइर फिट का प्लाट है इसकी जो चोड़ाई है वो 20 यहां से हम घर का एंट्रेंस ले रहे हैं यह घर का एंट्रेंस है यहां से और लाश्ट में आप देख रहे हैं दो रूम हमने दिया है इस रूम की जो लेंथ है वो बारा फिट इसकी लंबाई है और नो फिट है जो इसकी चोड़ाई है और सेम ऐसे है नो फिट इसकी चोड़ाई है और बारा फिट हमने इसकी लंबाई दी है जो बारा फिट है यह डोर है दोनों रूम के जो डोर है यह केट है उसके बाद आंगन में आ जाते हैं आंगन है जो हमारा उसकी हमने 13 feet इसकी चोड़ाई है और 14 feet इसकी हमने length दी है दोनों room में बाहर दोनों तरफ हमने window रखी एक खिड़की यह जो आप देख रहे हैं बीच में दिवार के बीच में दोनों खिड़के हैं यह भी दोनों खिड़के हैं आंगन के अंदर एक window हमने बाहर रखी है लेट बात है 5 feet इसकी जो चोड़ाई है वो 5 feet है और लंबाई है वो 6 feet है एक window ventilation के लिए बाहर दी है यह kitchen दिया है हमने kitchen है उसकी 6 feet 11 inch है वो चोड़ाई दी है और 6 feet 7 inch हमने इसकी चोड़ाई दी है और 6-11 इसकी लंबाई दी है ठीक है दोस्तों यह kitchen है आपका यह first room हो गया यह second room हो गया यह आपका toilet बात हो गया यह आपका kitchen हो गया और यह आपका आंगन हो गया और third room हमने यह दिया है इसकी जो है 12 feet इसकी लंबाई रखी है हमने एक window इस दिवार के अंदर बाहर की तरफ रखी है एक window बाहर गली की तरफ रखी है और इसकी जो चोड़ाई है 10 feet है यहनि 12 by 10 का यह room हो गया आपका और फिर हम आगे चलते हैं यहां से हमने घर की entrance दिये entrance जैसे देंगे यह सीडियों वाल होल है इसी होल के अंदर हमने सीडियां रखी है इसकी जो चोड़ाई है वो 8 feet है और जो length है वो 12 feet है इसकी यहां से आपकी सीडियां उपर जाएगी च्छत पर और च्छत के उपर ऐसे खुलेगी तो यह नीचे का पूरा portion आपका खाली रहेगा गर का entrance जो main door है वो यहीं पर लगेगा आपका आप देख रहे हैं main door ही लगेगा और दो window हमने यह सीडियों के hall में हमने दो window दिया है एक window इस साइड में ओपन होगी और एक window इस साइड में ओपन होगी तो आप अच्छे से पुरे plan को समझ लीजिए 800 square feet का है दो room है इसके दोस्तों आपको पसंद आया होगा और ऐसे वीडियो देखने के लिए हम से जुड़े रहे हैं आगे भी ऐसे बहुत वीडियो जम लेके आएंगे थैंक्स